नमस्कार साथियों, एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत करना चाहूँगा हमारे YouTube channel education news only के माध्यम से। दोस्तों, आज 14 जून की बड़ी अपडेट को लेकर बात करेंगे, जो कि mgsu university Bikaner को लेकर होने वाली है। क्योंकि बीकॉम के परिणाम जारी होने के बाद में लगातार बच्चे कमेंट्स कर रहे थे कि सर BA/bsc के रिजल्ट कब तक जारी होंगे। तो बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार इस चैनल के माध्यम से विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि हर प्रकार की जो अपडेट है आप तक टाइम पे पहुंच पाए। क्योंकि दोस्तों आप स्टूडेंट्स हैं और अगर आप स्टूडेंट चैनल को सपोर्ट करेंगे तो चैनल ग्रोथ करेगा और आपका अगर सपोर्ट रहेगा तो इस टॉपिक के रिलेटेड हर प्रकार के डाउट जो है सॉल्व करने के प्रयास किए जाएंगे, आपके लिए लगातार अपडेट लाने का भी प्रयास होगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, क्या रिजल्ट अपडेट है। तो देखिए दोस्तों, आपके लिए रिजल्ट का अपडेट यही है कि जो bsc और ba का रिजल्ट है वो जुलाई के फर्स्ट वीक तक आ सकता है और ख़ासकर जो ba वालों का रिजल्ट है, क्योंकि उनकी संख्या बहुत ज़्यादा है तो इनके लिए रिजल्ट थोड़ा सा लेट हो सकता है। लेकिन bsc वालों का तो कंफर्म रिजल्ट जुलाई के फर्स्ट वीक तक आ सकता है, क्योंकि राजस्थान में पीटीटी का काउंसलिंग करवाना है तो उसके लिए फाइनल ईयर के रिजल्ट सारी यूनिवर्सिटी सबसे पहले जारी करेगी। अब देखिए रिजल्ट का जो है मुख्य कारण क्या है कि ये इतना लेट हो रहा है, क्योंकि आपको पता है कुछ बच्चे ऐसे थे जिन्होंने जिन्होंने एग्ज़ाम का फॉर्म तो भर दिया था, लेकिन प्रैक्टिकल में जो है उनके थोड़ी सी चूक हो चुकी है, प्रैक्टिकल का ध्यान नहीं रखा, तो यूनिवर्सिटी ने उनको जो है वापस से प्रैक्टिकल के अंदर या प्रैक्टिकल एग्ज़ाम को जो है उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए वापस से मौका दिया है। तो सारे बच्चे उसमें लगे हुए हैं, तो उनके जो मार्क्स है जब तक थ्योरी में जुड़ेंगे तो उसके लिए काफ़ी वक्त लगेगा, तो रिजल्ट जो है थोड़ा सा लेट होगा। तो यही रीज़न है कि प्रैक्टिकल के लिए बच्चों को दोबारा से मौका देना, जिसके कारण जो है थोड़ा सा टाइम ख़राब हो रहा है। तो रिक्वेस्ट आपसे यही है कि अगर आप पहली बार इस चैनल के माध्यम से विजिट कर रहे हैं तो आप चैनल को सपोर्ट कर देना, क्योंकि जिस टॉपिक से सपोर्ट मिलता है उस टॉपिक के लिए जो है कार्य इस चैनल के माध्यम से किया जाता है। तो सारे बच्चे mgsu के रिजल्ट के इंतज़ार में हैं, तो प्लीज़ आप चैनल को जुड़े और सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद दोस्तों।